विद्यार्तियों नमशकार आप जुड़े हुए हैं आपके अपने यूट्यूब प्लैटफॉर्म Chemistry by D. Sharma पर मेरे साथ यानि डॉक्टर दिवेंद कुमार शर्मा के साथ मैं विद्यार्तियों इस वीडियो लेक्चर में जिस पेपर को डिसकस करने वाले जिसका सॉलिशन देखने वाले यह पेपर MCBU यानि महाराजा चत्र साल बुंदेल खंड विश्विद्याले चतरपूर का पेपर है विद्यार्तियों इस वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने क्लास मेट तक इस वीडियो को शेयर वश्विश केजिएगा अभी तक आपने कमेंड बॉक्स में कमेंड नहीं किया तो कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जुरूर बताईएगा और चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलिएगा विडियारतियों यह जो पेपर है फाउंडिशन कोर्स सेकंड का पेपर है इसमें पार्ट एमेंब बात करेंगे इंटर्प्रिश्व डेवलप्मेंट यानि उद्धिमिता विकास और पार्ट भी वूमन इंपावर्मेंट यानि महीला शशक्ती करन के दोनों के 50-50 प्रश्णों के सॉलीशन देखेंगे विडियारत जो पहला प्रश्ण आपकर स्किन पर दिखाए जिरा कि उद्धिमिता शब्द किस भाशा का शब्द है तो करेक टांसर पहले का डी हो जाएगा यह एक फ्रेंच भाशा का शब्द है कोंसे भाशा का प्रश्ण करमांग चार निमलिकित में से कौन सा कतन असत्य है प्रश्ण करमांग चार का करेक टांसर हो जाएगा सी उद्धिमी जोखिम वहन करता नहीं है यह गलत है क्योंकि उद्धिमी जो रहता है वहमेशा जोखिम करता रहता है प्रश्ण करमांग पाज निमलिकित में से कौन सा गुण उद्यमी का गुण है तो करेक्ट आंसर यहाँ पर D हो जाएगा सभी गुण उद्यमी के गुण होते हैं प्रश्ण करमांग 6 उद्यमी उत्पादन का उत्पाद है तो प्रश्ण कर्मांक यदि हम लोग कहें कि जो 6 उसका correct answer हो जागा A option पाश्वा उत्पाद है क्यों क्योंकि पहला भूमी होती है दूसरा क्षरम पहला भूमी दूसरा क्षरम तिसरी पूझी चोता संगटन और पाश्वा जो है उसका नाम हो जाता है यहांपर उद्यम या उद्यमि प्रश्ण कर्मांक साल शातवा भारत्य उद्यमिता विकास सथान एमदाबाद में इस्तित प्रिश्टित अर्थ व्यवस्ता में उद्यमी होता है तो जोखिम करता होता है सादक संगटक होता है पेशेवर व्यक्ति होता है करेक्ट आंसर हो जागा उप्यूकत सभी प्रश्टिकर मांग नो इन लिकित में से कौन सा गुण उद्यमी का नहीं है प्रश्टिकर मांग 10 नो इन लिकित में से कौन सा उद्यमीता विकास की आंत्रिक समस्या है आंत्रिक समस्या के बात की गई है प्रश्टिकर मांग 10 में तो ग्यारवे का करेक्ट आंसर बारवे का हो जाएगा तो पूरे भारत की बात करें तो सबसे ज़्यादा संक्या तिलंगा ना में हैं तो तेरा का बी ऑप्शन हो जागा यहाँ पर केरल से करल आता है तो केरल करेक्ट आंसर है प्रिश्ण करमान चौदा भारत महिला उद्यमे किन कारणों का परिणाम है तो चवदा करेक्ट आंसर हो जागा डी ऑप्शन यहाँ पर इस्तरी शिक्षा पहिलाओं का और सरकारी प्रोस्थाहान डी ऑप्शन हो जागा उप्रोक सभी पुंद्रावा प्रश्ण महिला उद्यमिता के लिए बावी संभावना है किसक क्षेतर में हैं तो करेक्ट आंसर डी उप्युक्त सभी क्षेतर में हैं यानि मिट्टी के बरतन बनाने में खेलोने बनाने में और ब्यूटी पादन में तीनों महिन प्रश्ण करमांग का सोला स्वशक्ती पेकेज योजना कब आरंब की गई तो विद्यार तो इसका एक्जेक्ट आंसर में उपलब नहीं हो पाए तो यदि आपको प्लब दोता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रू बताएगा प्रिश्ण करमांग सोला का आंसर प्रिश्ण करमांग का सत्रा सिडवी योजना द्वारा संचालित है तो सत्रा करेक्ट आंसर सी हो जाएगा बारती लोगों उद्योग विकास पिश्ण करमांग 18 बारत में ग्रामिन उद्योगों को परिवाश्यत किया गया है तो अठारा करेक्ट आंसर यहां पर डी हो जाएगा उप्यूक्त सभी पूंजी के आधार पर जनसंक्या का आधार पर उत्पादर तकनिक के आधार तो डी हांसर हो जाएगा उप्यूक्त स सभी 200 प्रश्ण लक्ष प्राप्ति उद्ध्यमिता का प्रारंबिक बिंदु है कुंसा बिंदु है प्रारंबिक बिंदु है प्रश्ट क्रमा की किस स्वय साहता समों होते हैं तो विद्यार्थ यह जो समों होते हैं और अपचारिक समों होते हैं और अनपचारिक दोनों होते होते हैं बहुत बढ़ा प्रश्ण हो जाएगा पांच स्थमब है कितने इस्थम्ब हैं नियूंतम जो होती हो दस होती हैं दस वर देखतम 20 होती हैं याप इसकी जो पिच्छर हमारे पास आई ना वो तोड़ा सा क्लीर नहीं आए इसलिए मैं इसको तोड़ा सा करता हूं यहां पर जो सी ऑप्शन यहां पर जो सी ऑप्शन है वो दोनों जाए व्यवसाय का आप प्रोड़ुचिन करना और यहां पर स्टार्ट अप का विद्धिय सायता देना दोनों यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा आगे चलते अगले प्रश्न की ओड़ नेक्स्ट सब्सक्रड़ी हो जाएगा उप्युक्त सभी 27 वा परश्ना का दीवम ग्राम उद्धियों का युक की स्थापना कब की गई तो 27 वे का भी आंसर हो जाएगा अपरिल 1956 को इस की स्थापना की गई अगला क्योश्चन नेक्स्ट अगला परश्न आ गया है प्ड़ा से क्लीर सब्सक्राइगा तो इसको मैं जूम आउट कर देता हूं अगला मत्यपरदीश में वित्त निकम का प्रदान कार्या लें इंदौर में इस्तित है 28 हो जागा है इंदौर 29 निमिलिक इसमें कौन सा कथन सत्य है सत्य कथन की बात हो रही है तो 20 वे का सुरी प्रश्न करमांग 29 यहां पर उप्यूक्त सभी करेक्ट है इसमें 300 वरश्न खादी एवं गराम अद्योग आयोग का प्रदान कार्या लें तो विद्यार्ट तीसवे परश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा वी ओप्शन मुंबई में इस्तित है 31 वरश्न खाद्य एवं ओशदी प्रशाशन विबाक की स्थापना कौन से सन में हुई तो विद्यार्ट पर 1906 में हुई इसकी स्थापना यहां पर 1906 मुझे ओप्शन दिखाई नहीं दे रहा है FDA की बात करते है प्रशाशन विद्यार्ट पर 1906 में इसकी स्थापना हुई है और यहां पर एक भी ऑप्शन 1906 नहीं है इसने में किसी ऑप्शन साथ नहीं जाऊँगा 32 वरश्न नेमलिकेत में से कौन सा खतन असत्य है तो असत्य खतन यह बात करिए बद्यबदेश पदूशन नियंत्रण अधियों की प्रदूशन को नियंत्रण करता है यह बिल्कुल यह स्थेट्मेंट राइट है ओश्दी उत्पाद एवं विकास जो है वो विक्रेवे खाद्य एवं ओश्दी प्रशाशन विबाक का नियंत्रण होता है तो बिल्कु सही एक मार गुणवत्ता नियंत्रण सा सकता है 33 जिला व्यापार उम उद्योग के अंदर की स्थापना कब हुई तो 33 वेगा यह ओप्शन हो जाएगा 1978 को हुई अगला 34 शुक्ष्म उद्योग में विनियोग राशी और वार्षिक टन ओवर कितना है तो 34 वेगा बी हो जाएगा विनियोग राशी 20 करोड से कम वा उद्योग के अंदर की धूरी है तो सी ऑप्शन हो जाए करसी विकाश और उद्योग की विकाश जोनों के विज़ की धूरी कहलाती है 36 जिला व्यापार उम उद्योग के अंदर के संबंद में कौन सा कथन असत्त हैं तो उद्या तो 36 का करेक्ट आंसर डी हो जागा है यहा क्या सायक है? आर्थिक नियोजन सायक है. 38 का A option हो जाएगा. 39 परयोजना प्रती वेजदनिक में आवशक्ता होती है किसकी अनुभाव की मस्तिक्ष में उपयोग की अनुभाव तो था मस्तिक्ष उपयोग दोनों की 39 की हो जाएगा दोनों की. निमलिकित में से कोन सा 400 परशन उपयुक्त सभी. 41 सव का D हो जाएगा उपयुक्त सभी लाप गराकों का निर्माण और नव प्रवतन हो जाएगा. 42 क्योशन नमबर अवसर विशलेशन संब्धी थे. तो D करेक्ट हो जाएगा 42 का उपयुक्त सभी. 43 परयोजना प्रती वेजदन से तातपर यह क्या है? त S.M.E. का पूरा नाम क्या है? तो पिताल इसका A हो जाएगा सुक्ष मलगू एव मद्यम उद्यम. 46 परयोजना मुल्यानकन की अवस्ताएं हैं. 46 का A हो जाएगा दो अवस्ताएं होती है. उद्यमी है. उद्यमी जोकिम वन करता होता है, नवपरतन और पेशवरी वक्ति हो जाए तो आप इस क्योशन को Google पर सर्च कर सकते हैं. उद्यम उद्यम का कप्तान होता है. 49 निमिकेत में से कौन सा उद्यमिता विकास का बादक तत्व नहीं है. 49 का करेक्ट टांसर ड़ी हो जाएगा उप्यूक्त सभी. पुंजी की समस्या दोश्मुरू नान उक्रशी में विकास, करशिका विकास. पर योजना तयार 50 वा परशन है. पर योजना तयार की जाती है. तो हर सभी के द्वारा तयार की जा सकती है. इन सभी के द्वार तयार की जा सकती है. मतलब उद्यमिकों के द्वारा तो इद्यार्तियों तो ये तो थे आपके entrepreneurship development के 50 प्रश्णों का solution अब हम चलते women empowerment के 50 प्रश्णों के solution की और पहला परशन आपको दिखाए देना नहीं 51 question, एकावनवा question विद्वा पुन विवा अधिनियम बारत में 1856 में लागू किया जुलाई 1856 याद अखना तारीख है 16 जुलाई 1856 अगला परशने वर्श 1929 में बाल विवा निशेद अधिनियम के लिए न्यूंतम आयू कितनी रखी गई तो 14 वर्श रखेगी कितनी 14 वर्शन 53 मेन बुकर प्राइस सम्मानी दगाड ओफ इस्माइल तिंक्स के लेखी का कौन है 54 का डी ओप्शन हो जाएका रूची रा कमबॉज 55 जेंडर गेप 2023 की रिपोर्ट के लिए सार बारत में लिंगानुपाद का कितना प्रतिशत सुदार हुआ है तो विद्यार तो 55 का करेक्ट आंसर यहां पर यह ओप्शन हो जाएगा 1.26% करेक्शन हुआ है 56 गेर सुर हिंदू अधिकार अधिनियम हिंदू उत्र अधिकार अधिनियम 1956 में पून संशुदन कम किया गया 56 का करेक्ट आंसर C option हो जाएगा 5 सितंबर 2005 को संशुदन किया गया 5 सेप्टमबर 2005 57 बोध दर्म में प्रवज्या प्राप्त इसनियों को किस नाम से जाना जाता है 57 का करेक्ट आंसर हो जागा विद्यार तो यहाँ पर C option थेरी के नाम से जाना जाता है 58 भारत वे मातरत तो लाव अधिनियम कपारित किया गया 58 का करेक्ट आंसर डी आप्शन हो जाएगा को गेस लेंडर प्रोवाइड कराने के लिए लागू की गई है 60 प्रशन महिला हेल्प नाइन के अंतरकत 1090 नंबर आता है 1091 टॉलफ्री नंबर आता है 60 वे गार B option यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा 61 प्रशन महिला हों पुरुशों में समान कारे के लिए समान वेतन कौन सा नुच्छेद और नुच्छेद 32 के अंतरकत आता है समान कारे के लिए समान वेतन 62 सी बॉक्स क्या है तो एक आंदुरन जो समान कारे समान वेतन पर आधारित है 65 प्रशन महिला सम्मिलन 97 वैप में कहा आयूजित किया गया तो मेक्सिकों में आयूजित किया गया 66 बाल संग अपराद को किष्णनी में रखा गया है चाचट का भी हो जायागा यह 379 ए धारा के अंतरकत 376 ए याद रहिए का है धारा 376 ए 67 निम्न में से लाडली लक्षमी योजना का उद्देश शिक किया है तो बालिगा के जन्म के परती सामाजी के सोच में सुधार उत्पन करना 67 का भी 68 कलंगी देवी पुरुसकार के इस कारेयतू दिया जाता है जो गाउं में रहने वाली होती है और दूसरी बात इनके लिए खास बात है कि उनको बारवी में 60 प्रदिशत उत्रिण करना अनिवाले है सुखने समर्द योजना कप्रारंबुई तो सित्तर का ए उप्षन हो जाएगा 2005 में तो पातरता नहीं है तो पारिवारिक आए तिन लाक प्रती वर्ष से अधिक वालों के लिए योजना लागो नहीं है पंक अभियान उप्रोक्त सभी करेक्ट नांसर सी हो जाएगा जनवरी 1992 में होई कब जनवरी 1992 में होई 74 जामली योजना का मुलुद्द शिक क्या है तो 74 का D हो जाएगा D option क्या है विष्टा वुत्ती उन्मुरन के लिए और ये योजना 92-93 में आयती जामली योजना विष्टा वुर्थी उन्मुरन के लिए बाणों दराणों में लागू की गईती 75 महिलाओं के प्रती अपराद हिंसा का रूप नहीं है तो कूप उशन नहीं है D option क्रेक्ट हो जाएगा 76 दहिच प्रताक को बढ़ावे के लिए जम्मेदार नहीं है महिला शिक्षा नेक्स्ट 77 अकिल बारती महिला संबिलन की स्थापना किसने की तो 77 का करेक्ट आंसर भी option हो जाएगा राजकुमारी सुरी राजकुमारी अमरता कोर ने की 78 संगिनी क्या है 78 का एक हो जाएगा महिला संगट ने जिसका गटन 2004 में किया गया 79 अकिल बारती महिला शिक्षा कोश संग के स्थापना कप की गई 79 का डिया option हो जाएगा 1929 में की गई 80 वा परशन सुरीम साथ असमों का उद्देश नहीं है 80 का बी option हो जाएगा आजी वी का क्या उसरों का सर्जन नहीं है बोल रहा है 80 का बी हो जाएगा 81 महिला स्वयम साथा समों का उद्देश क्या होता है 81 का डिय उप्शन हो जाएगा 82 देवेलिया बाई होलकर का समंद इन दोर से है 83 राणी दुर्गावती विशुद्याले जवलपूर में इस्ती थे 84 सावित्री बाई फूले भारत देश की प्रदम महिला शिक्षक होने का उनको गरोप्राप्त है नेक्स्ट मेरी कौम का सम्मंद बॉक्सिंग से है 86 2004 में महिला बॉक्सिंग विशुकप में स्वनपदक मेरी कौम नी जीता 87 गोरा देवी का सम्मंद चिप को अंदोलन से जोकी उत्राखण में हुआ था पेडो को बजाने के लिए अंदोल किया गया था 28 एटेज़ में से कौन सा पुरुषकार सिंदूताई से सम्धित नहीं है तो बुक्र पुरुषकार उंसे सम्धित नहीं है 89 टैसी थोंस को मिसाईल निर्मान की श्यत्र से जाना जाता है 92 प॥रश्ण इंद्रा नोईगो भारत में पद्म पूशन पुरुसकार मिला और कमिला 2007 में मिला 91 भारत पहली भारती मिला ओलंपिक पदक विजयता क्रणम महिश्वरी 92 मद्रदेश में इस्थानी निकायों में मिलाओं के लिए 50% रिजर्वेशन नब्बे का सी हो जाएगा 92 का सी 93 कारेस तलबर योन शिक्षण के खिलाप मुहिम का नाम क्या है तो मिटू क्या है मिटू 94 अंतराश्टी महिला दिवस 8 मार्च को मना जाता है 98 जेंडर बजट कब प्रारंब किया गया तो 95 का करेक्ट आंसर C option हो जाएगा 2008-2009 में और इसको जारी करने वाला बिहार प्रतम राज्य था 96 लाड़ी भाय नियोजना किस राज्य संबंदी थे तो मध्यपरदेश संबंदी थे 97 इंद्रा नुई का संबंद पेप्सी को कंपनी से राए 98 बारत में प्रतम लोकसवा महिलाओं का कुल कितना प्रतीशत था 98 का विद्यारत यहां पर 4.4 परसंट चार ओप्षन यहां मेच नहीं कर रहे हैं 4.4 परसंट अंदर उस टोड़ा टोड़ा बाइस सदिस्ते जितने भी लोकसवा सदिस्ते उसमें 99 यहां पर जो 99 बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ योजना के अंतरगत मद्यपदेश में कुन सी योजना है तो विद्यारत यह इसका ऑप्षन या इसका आंसर मोपलब नहीं हुबाए यदि आपको बताएं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे जरूर बताएं का प्रश्ण करमान नन्यानवे का 99 का स्वा प्रश्ण वर्तमान में मात्र तो लाब अधीनियम लाब आउधी कितने हैं तो पहले यह जो बारा माह थी अब उसको बढ़ाकर 26 सप्ता यानि कि 6 मा कर दिया किया हैं तो विद्यारतियों यह पेपर था मत M.C.B.O. यानि मारे चात्रा साल बंदल करने विशिटाल चातरपूर का पेपर जो दिनांक 3 जुलाई 24 को हुआ है आई होफ वीडियो लिक्चर आप लोग अच्छा लगा होगा वीडियो लिक्चर चाल लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब आउश्यक कर लिजेगा बेल आइकन को प्रेस कर लिजेगा ताकि हमारे लेटिस नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके विद्यार तो इसक साथ हम आपसे विदा लेते हैं जेहिन जे बारत